सबी को जयाहिन नमस्कार दोस्तो जयाहिन दोस्तो हेरा फेरी आए थी 2000 में और फिर हेरा फेरी आए 2006 में दोनों ही पार्टने हमें काफी हेरा फेरी के दोनों पार्टने काफी लोगों को गुदगुदाया काफी कॉमेडी देखने के लिए मिली अब फैन्स के लिए बहुत ब प्रोडूशर है फिरोज नाडियाडवाल ने कहा है कि इस पे काफी बाते आ रहे थी कि आएगी आएगी लेकिन हम उस पे कुछ नहीं कर सक रहे थे लेकिन अब फाइनली उन्होंने मन बना लिया है हेरा फेरी 3 पे काम करने का उसो फाइनली वो काम में तयार हो चुके हैं और 2023 पे सुटिंग शुरू कर देंगे हेरा फेरी 3 के परडूशर फिरोज नाडियाडवाल ने अक्षिकुमार से बात करते हुए उन्होंने बताया कि अक्षिकुमार अपनी अपकमिंग फिल्म को लेकर काफी बीजी है सुटिंग में बीजी है इसलिए अभी वो फिलहाल 2023 और परसरावल तो रहेंगे ही दोस्तों क्योंकि इनकी जोड़ी के बिना हेरा फेरी का कोई भी पार्ट सक्सेस्फुल नहीं होगा दोस्तों क्योंकि इनके जोड़ी ने जितना गुदगुदाया है चाहिए आप हेरा फेरी या फिर हेरा फेरी कहिए लोगों को काफी गु तो फाइनली अब 2023 में इसकी सुटिंग सुरू हो जाएगी अब किस डेट भी होगी हलाकि इसका खुलासा अभी नहीं हुआ है लेकिन 2020 में शुटिंग सुरू हो जाएगी अब हेरा फेरी 3 के मेकर्स किस तरह का कॉमेडी तड़का लगाते हैं ये देखने काफी दिल्चस्पी होगी अब लेकिन इसपे एक और खबर निकल कर आ रही है कि हेरा फेरी 3 में पैसो की हेरा फेरी नहीं होगी दोस्तो इससे कुछ हो सकता है बलकर हेरा फेरी हो हने वाली है तो इसमें कहा जा रहा है कि राजू की हेरा फेरी हो सकती है दोस्तों यादि कि अक्षे कुमार राजू की हेरा फेरी हो सकती है राजू कहीं चला जाएगा या फिर गुम हो जाएगा उस पे हेरा फेरी सुरू हो सकती है जहांसे फिर हेराफेरी फिल्म समाप्त हुआ था जहांसे खतम हुई थी वहीं से हेराफेरी 3 की शुरू होगी जो स्टूटी वहीं से दिखाया जाएगा तो काफी मज़ा आने वाला मैं जानता हूँ इस फिल्म को लेकर काफी फैस उसूख है तो वेट जादा नहीं करना होगा 2023 में शुरू हो जाएगी आप कितना उसुख हैं इस फिल्म को लेकर हमें जरूर कमेंट करकर बताए हम आपका कमेंट जरूर पढ़ेंगे अपने वीडियो में नाम लेकर तो आप भी जरूर कमेंट करके बताएं आप कितना उसुख हैं इस फिल्म को लेकर मैं तो काफी उसुख हैं अब देखते हैं किस तरह का कमेटी तड़का लगता इस फिल्म में और इसके फिल्म के बारे में कोई भी जानकारी निकल कर जैसे ही सामने आएगी हम आपके समझ जरूर रखेंगे तब तक जैहिन वंदे मातरम और चैनल में अगर नए है तो सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद